मेरी लाइफ की ना एक ही प्रॉब्लम है दो नहीं गांचली तीन एक मिनट वैसे बहुत सारी प्रॉब्लम्स है क्या क्या बता हूँ वैसे मैं धाराविस से हूँ और जब भे किसी को यह पता चलता है कि मैं धाराविस से हूँ तो लोग मुझे ऑटमाटिकली इलिटरेट वो बिचारी सताय जानी वाली यह सब समझ लग जाते हैं मतलब कमार है यार एसा कैसे अभी पर्सो की बात ले लो एक आंटी मिली मुझे जूहू में और जब उनको पता चला ना कि मैं धारावी से हूँ तो मुझसे कहती ही पिचा आपके फादर है क्या वाओ मुझे तो लगा था कि धारावी में सब अनाती रहते हैं हां इडियट मतलब क्या है यह मैंने भी आंटी को इंग्लिश पजवाब दिया आंटी टी वाई मनुहर जोशी कॉलेज से टी वाई पड़ रही हूँ मतलब कराटे क्लास जाती हूँ कंप्यूटर कोस जॉइन किया हूँ सब कुछ सीखती हूँ मैं अभी में लोग मुझे ऐसे तरस से देखेंगे क्या मतलब मजाख है क्या या जाओ ऐसे, मेरी लाइफ केया बाल्बिम कीarth하고 ही रही है तो मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्म बाह इसे बूल धाती हूँ मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्म मेरा नाम यार आप मुझे बताओ खुंगरू किसका नाम होता है खुंगरू मेरे फ्रेंस ना मेरे नाम को लेके ऐसे डबल मेलिंग जोक्स बनाती है न क्या आप बता हूँ बाबा से भी जाके पूछा मैंने एक दिन कि बाबा आपको कोई और नाम ने मिला था मेरे लिए तो खुंगरू तो इस पर बाबा ने भी बहुत प्यार से जवाब दिया पता है क्या पिटा वो चीजिन तो हुई थे ना उस दिना टीवी पर खुंगरू आ रहे थे हदय यार मतलब मजाक है क्या कोई यह अगर उस दिनी पर वो गौट जिल आ रही हो थी तो ना गिना रही होती तो क्या करते मा होती ना तो पर जबर जाती पुछती मा से पर मा तो है ही नहीं मैं तीन साल की थी जब मा आज भी मा की अलमारी बिल्कुल ऐसे है मैं और बाबा एक ही कमरे में रहते हैं बाबा ने कहा भी कि मा की अलमारी को बाहर निकाल देते हैं जगा और बरचाएगी कमरे में पर कमरे में जगा बनाने के लिए मेरी मा की यादों को वो सब वो सब चीजें वो सब यादे उनको घर से बाहर तो नहीं निकाल सकती ना आज भी मा की अल्मारी को साफ करती हूँ उसके कपड़ों को छूती हूँ पदे उन कपड़ों से ना मा की फ़ई कुषपु आती है जो जो उस्वागत आती हूँ मेरी मा होती ही ना तो एक पारामी को आती है वहाथ से बहुत से लौत हूँ होती है जो foul अजम पैटी सिर्फ मा से बहुत सकती पाबा बहुत एच्छे नोजम प्यान करते है तो बहुत कोशिश पी करते हैं पर इमें कोशिश करते हैं तो नहीं पन सकते हैं झाल